दोस्तों, यदि आप अपने आप को कमज़ोर महसूस कर रहे हैं, यानी आपके अंदर खून की कमी हो गई है, आपको भूख नहीं लग रहा है, थकान महसूस हो रहा है, चलने फिरने में चक्कर सा आने लगता है, आपका वजन कम हो गया है, तो निराश मत होइए, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ ये Dr. Biswas का Good Health Syrup. ये वही Dr. Biswas का Good Health Syrup है जिसका ये Good Health Capsule भी आता है और इसका काफ़ी रिस्पांस है। इस Good Health Capsule का मैं वीडियो पहले बना चुका हूं, अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन में इसका लिंक आ रहा होगा, वहां से टैप करके आप इसको देख सकते हैं, या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मैं लिंक दे दिया हूं, वहां से जा करके आप देख सकते हैं। तो साथियों, आज की इस वीडियो में मैं इस सिरप के बारे में आपको संपूर्ण जानकारी दूंगा। इस सिरप को आपको कैसे पीना है, कितनी मात्रा में पीना है और इसका साइड इफ़ेक्ट क्या है, इसके लेने से क्या फ़ायदे हैं और इस सिरप में क्या-क्या घटक मिलकर बने हुए हैं, सब कुछ आपको बताऊंगा इस वीडियो में। तो इसलिए आप इस वीडियो को पूरा देखिए। नमस्कार साथियों, मैं हूं Vijay Prakash Gupta और आप इस समय देख रहे हैं मेरे YouTube channel VIJAY PHARMACY को। साथियों, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बने बेल बटन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए, ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो को अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप उसको भी देख पाएँ। तो चलिए इसका मैं आपको संपूर्ण जानकारी देता हूँ, इसका पैकिंग खोलकर आपको दिखाता हूँ। VIJAY PHARMACY आप मार्केट से इस सिरप को परचेज करोगे तो आपको इसकी पैकिंग कुछ इस तरह से नज़र आएगी।
All types medicine knowledge.
यहाँ पर Dr. Biswas की ब्रांडिंग देखने को मिलेगा और उसके ठीक नीचे सेफ आयुर्वेदिक मेडिसिन यहाँ पर लिखा हुआ आपको देखने को मिलेगा और उसके नीचे गुड हेल्थ जैसा कि इसका नाम है वो देखने को मिलेगा और उसके नीचे फैमिली हेल्थ टॉनिक यहाँ पर देखने को आपको मिलेगा, जैसा कि आप इस पैकिंग में देख रहे हैं। और ये पैकिंग 500 एम एल में आपको मिलेगा। ये देख लीजिए, ऊपर भी Dr. Biswas की ब्रांडिंग की गई है और यहाँ पर थ्री डी होलोग्राम के साथ में ये पैकिंग किया गया है और इसके साइड में इसका कंपोजिशन जो है वो दर्शाया गया है और इसके दूसरे साइड में इसका एम आर पी दिया गया है। इसकी एम आर पी दो सौ पैंतीस रुपये है और यहाँ पर manufactured by D B wellness private limited और इसके नीचे सब कुछ डिटेल्स आपको देखने को मिलेगा। Marketed by Dr. Biswas good health private limited, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। ये सब चीज़ आपको इस पैकिंग में देखने को मिलेगा। इस सिरप का जो कंपोजिशन है वो भी पूरी तरह से आयुर्वेदिक फार्मूले से तैयार किया गया है। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, इसके कंपोजिशन में भृंगराज, जायफल, सफ़ेद मूसली, जीरा, पीपुल, सौंठ, केसरू, अश्वगंधा, जष्टी मधु, ब्राह्मी, आमलकी, अलकुशी बीज, ये सब घटक इसके अंदर मिलाए गए हैं और ये सब फार्मूला काफ़ी रिस्पॉन्सिबल होता है। जैसा कि आप और भी कोई अन्य सिरप लेंगे आयुर्वेद का तो वो भी जो है आपको काफ़ी बढ़िया रिस्पांस देगा। और, और इसका डोसेज जो है वो मैं अभी आपको बता रहा हूँ कि ये आपको कैसे पीना है। तो चलिए मैं इसको इसके बॉक्स से बाहर निकाल कर दिखा दे रहा हूँ। ये देख लीजिए, इसकी ये सेफ्टी पैकिंग है, आपको थ्री डी होलोग्राम के साथ में इसकी पैकिंग देखने को मिलती है। और जब आप इसको ओपन करोगे तो यहाँ पर सबसे पहले इसके ढक्कन पर Dr. Biswas की ब्रांडिंग लिखा हुआ आपको देखने को मिलेगा। और इसका जो बाटल है वो आपको कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। इसके बाटल पर भी Dr. Biswas की ब्रांडिंग देखने को मिलती है और उसके नीचे safe Ayurvedic medicine good health family health tonic 500 सौ एम एल इस पर मेंशन किया गया है। और इसके पीछे भी इसकी एम आर पी और सब कुछ डिटेल्स दिया गया है। इस बॉक्स में हमें और कुछ देखने को नहीं मिलता है, जैसा कि आप देख लीजिए। दोस्तों, अगर हम बात करें इस Good Health Syrup को पीने से क्या-क्या फ़ायदा है, तो ये जान लीजिए कि इसको पीने से डाइजेस्टिव सिस्टम को मेंटेन करता है और हमारा जो पाचन क्रिया है वो दुरुस्त हो जाता है, जिससे हमारा भोजन अच्छी तरह से पचने लगता है। और इस सिरप का दूसरा जो सबसे बड़ा फ़ायदा है, यह सिरप लीवर को मजबूत करता है, जिससे भूख ज़्यादा लगने लगती है और हमारा शरीर जो है ज़्यादा तेज़ी से विकास होने लगता है। Good Health Syrup पीने से शरीर तेज़ी से विकास करता है, इसके साथ ही शरीर का वजन भी बढ़ने लगता है। इस Good Health Syrup को पीने से लीवर और डाइजेस्टिव सिस्टम दोनों मेंटेन रहता है, जिससे हमारे शरीर में खून की मात्रा ज़्यादा बनने लगती है और कमजोरी जो है वो दूर हो जाती है। Good Health Syrup के रेगुलर इस्तेमाल से जब शरीर में खून की मात्रा ज़्यादा होगी तो ब्लड सर्कुलेशन भी अच्छी तरह से सर्कुलेट करेगा, जिससे थकान जो है पूरी तरह से दूर हो जाता है। तो ये तो हुआ इस सिरप को पीने के फ़ायदे। अब आइए जानते हैं कि इस सिरप से हमें क्या नुकसान होता है। वैसे तो अभी तक इस सिरप को पीने से किसी को कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं देखने को मिला है, लेकिन यदि अगर इस सिरप को ओवरडोज की मात्रा में ले लिया जाता है, जैसे कि जितना डोज है अगर उससे ज़्यादा पीते हैं, तो इससे थोड़ा सा लीवर और डाइजेस्टिव सिस्टम में हल्का सा फ़र्क आएगा, जिससे थोड़ा सा बार बार टॉयलेट जाने की संभावना हो सकती है। वैसे भी इसका अभी तक कोई प्रमाण नहीं मिल पाया है और हो सकता है आपको दस्त भी आ जाए, लेकिन ये अपने आप ठीक भी हो जाएगा। तो ये इस सिरप को पीने से थोड़ा सा साइड इफ़ेक्ट हो सकता है, लेकिन अगर आप इसको सही डोज में लेते हैं तो ये आपको साइड इफ़ेक्ट कभी नहीं देगा, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट आपको नहीं देखने को मिलेगा।
साथियों, ये तो हुआ इसके नुकसान की बात। तो आइए अब जान लेते हैं कि इस सिरप को हमें कब तक पीते रहना है। इस सिरप को आप रेगुलर इस्तेमाल कर सकते हैं, एक महीने, दो महीने, या फिर जब तक आप अपने आप को हेल्दी ना महसूस करने लगें तब तक आप इसको पी सकते हैं। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। जब आपको लगने लगे कि आप पूरी तरह से तंदुरुस्त हो चुके हैं तब आप इसको पीना बंद कर दीजिए। ये इसका पीने का कोर्स हुआ। अब आइए जान लेते हैं कि ये सिरप किस किस को पीना चाहिए, किसके लिए ये सिरप बेस्ट है। वैसे तो ये सिरप फैमिली टॉनिक है, इसको हर कोई पी सकता है, चाहे वो बच्चा हो, नौजवान हो या फिर बुजुर्ग हो, सभी इस सिरप को ले सकते हैं। और इसको पीने की जो मात्रा है, यदि पाँच साल से दस साल का बच्चा है तो उसे पाँच पाँच एम एल सुबह शाम देना है दोनों टाइम। यदि दस साल से अठारह साल का बच्चा है तो उसे दस एम एल दीजिए सुबह शाम दोनों टाइम खाने के बाद। और यदि पंद्रह साल से ऊपर वालों के लिए ये पंद्रह एम एल सुबह शाम लेना है दोनों टाइम खाने के बाद। ये इसका डोज हुआ। लेकिन मेरी आपसे एक सलाह है कि आप किसी भी सिरप को पीने से पहले, किसी भी दवा को लेने से पहले आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से ज़रूर सलाह ले लें। इससे आपके सेहत पर अच्छा असर रहेगा। हमेशा कोई भी दवा डॉक्टर की देख रेख में ही लेनी चाहिए, तो इससे जो है आपके शरीर पर कोई भी दवा बुरा प्रभाव नहीं डालता। तो ये बात आप हमेशा ध्यान में रखिए। दोस्तों, मैं अपनी अगली वीडियो में इस Good Health Capsule का और इस Good Health Syrup का दोनों का कंपैरिजन करने वाला हूं और ये भी बताऊंगा कि ज़्यादा फ़ायदेमंद कौन सा है, आपको सिरप लेना चाहिए या कैप्सूल। इन सब का वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि अगली वीडियो हमारी इसी के ऊपर आने वाली है। तो मैं चाहूँगा कि आप बेल बटन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन को भी ऑन रखिए, ताकि जैसे ही मैं इस वीडियो को अपलोड करूं आप उसको भी देख पाएँ। आज की वीडियो में बस इतना ही। बहुत जल्द मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार साथियों, आपका दिन शुभ हो।